मार्केट में एक बार फिर से रिकवरी हो रही थी और बिटकॉइन का प्राइस बयालीस हजार डॉलर तक आज अभी थोड़ी देर पहले पहुंचा और एकदम से रिजेक्शन मिली और रिजेक्शन की वजह से एकदम से मार्केट नीचे गिरना शुरू हो चुकी है। अभी दो से तीन चीजें हम देख पा रहे हैं जो मैं ऑलरेडी टेलीग्राम के ऊपर शेयर कर चुका हूं। तो एक्चुअल में क्या है कि यहां मैंने आपको पहले कई बार बताया था कि बयालीस हजार डॉलर से लेकर तैंतालीस हजार डॉलर ये एक ऐसा पॉइंट है, यहां पे बहुत से ऐसे बुल्स हैं जो अपनी प्रॉफिट बुकिंग करने वाले हैं, जिनका कम से कम यहां टू बिलियन डॉलर के आसपास प्रॉफिट बनने वाला है। तो इस प्रॉफिट को बुक करने के लिए उन्होंने पहले और भी ज्यादा बाइंग करी है, करीब बत्तीस हजार डॉलर, पैंतीस हजार डॉलर के आसपास। तो बीटीसी को बाय करने के बाद इस प्राइस पॉइंट पे सेल करने के साथ ही यहाँ मार्केट नीचे गिरी है। तो यहाँ सिर्फ बीटीसी ही नीचे नहीं गिरा, बल्कि इसी के साथ मार्केट की जो टोटल कैप है इसका कैप भी 1.6 ट्रिलियन डॉलर के आसपास आ चुका है, जो ऑलमोस्ट 1.95 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच चुका था अब से करीब एक दो घंटे पहले। तो इसका बहुत बुरा इंपैक्ट पड़ा है, जिसके साथ यहाँ इथेरियम की जो डोमिनेंस है वो भी नीचे गिरना शुरू हो चुकी है। इथेरियम का प्राइस भी नीचे आया एंड कुछ और कॉइन्स भी ब्लीड करना शुरू हो चुके हैं। तो यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा या नहीं, ये सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। एंड Wazirx अगर आप भी यूज करते हैं तो Wazirx के ऊपर मैं कुछ ऐसे पांच कॉइन्स ढूंढ कर लाया हूं जो february महीने के अंदर आपको अच्छा प्रॉफिट देने वाले हैं। ये लो वैल्यू वाले कॉइन्स हैं, कोई भी महंगा कॉइन नहीं है एंड आप इसको बहुत आसानी से बाय कर पाओगे। एंड इनके जो वैल्यू है कम है, इवेंट्स हैं, बहुत अच्छे इवेंट्स आ रहे हैं, अच्छा रोड मैप लेकर आए हैं। तो वीडियो को पूरा देखते रहना। लेकिन अगर हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो अभी से Wolf Trade चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आप तक सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। बाकी अपडेट्स टेलीग्राम के ऊपर ऑलरेडी मैं शेयर कर रहा हूं साथ के साथ, तो Wolf Trade ऑफिशियल आप सर्च कर सकते हैं या फिर आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो सबसे पहली चीज हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया कि अभी जो रिजेक्शन मिली है बीटीसी को, जिसकी वजह से पूरी मार्केट नीचे गिर रही है। हालांकि अभी बीटीसी का प्राइस इक्यालीस हजार डॉलर के ऊपर ही चल रहा है। अगर यहाँ पे रहता है, स्टेबल रहता है, तो यहाँ से हमें फिर से ऊपर को अप ट्रेंड देखने को मिल सकता है। वरना मैंने कुछ आपको रीजंस पिछले वीडियो में बताई थी कि जो हमें करीब थर्सडे वाले दिन एक डिसीजन मिलेगा जिसके बेसिस पर पूरी मार्केट डिपेंड होने वाली है। तो वो वीडियो जाकर जरूर चेक कर लेना, डिटेल में बताई गई है कि मार्केट अभी कहां से कहां तक जा सकती है। तो ये जो आज हम देख पा रहे हैं ये एक रिजेक्शन शॉर्ट टर्म भी हो सकती है, क्योंकि यहां से जो प्राइस नीचे आया है यहां से फिर से बाइंग होने वाली है एंड इसी चीज का हम फायदा उठाने जा रहे हैं। तो सबसे पहली चीज की अगर हम बात करें, Wazirx से याद आया कि Wazirx का जो बर्न इवेंट है वो भी बहुत करीब आ चुका है। तो बर्न इवेंट पॉसिबल था कि अभी february महीने के अंदर एक दो हफ्ते के अंदर हो सकता है, यानी कि सेकंड वीक तक पॉसिबल हो सकता है। क्योंकि अगर हम क्वार्टर की बात करें, जो 2021 का क्वार्टर था वो दिसंबर में खत्म हो चुका है, जनवरी महीना निकल चुका है, february महीने अब इतना ज्यादा डिले नहीं कर सकता। होपफुली Wazirx यहाँ पे बर्न करेगा एंड हम एक अच्छा प्रॉफिट देख पाएंगे Wazirx में। इससे पहले भी जैसी यहाँ कुछ अच्छी रेगुलेशंस आई हैं, टैक्स की बात करी जा रही थी, crypto को बैन करने की बात नहीं करेगी, लीगलाइज करने की बात करेगी है, तो WRX का प्राइस आपने देखा करीब छियानवे रुपीस तक गया था, बहुत ही ऊपर गया। अभी फिर से बाइंग अपॉर्चुनिटी बन रही है, अब फिर से एक अच्छा प्रॉफिट मिलेगा।
तो अगर आपको Wazirx के ऊपर डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट जरूर कर देना। बाकी अभी हम बढ़ते हैं कुछ इवेंट्स की तरफ। इवेंट्स के बेसिस पर कौन से कॉइन्स आपको अच्छा प्रॉफिट दे सकते हैं। सबसे पहले कॉइन की बात करें तो ये है बेस्ट मेटावर्स बेस्ड कॉइन्स में से एक क्रोमिया। तो क्रोमिया कॉइन आपको मिल जाएगा Wazirx के ऊपर CHR के नाम से। एंड एक इंपॉर्टेंट चीज़, Wazirx अभी अगर आपके पास नहीं है तो नीचे लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, साइन अप कर लो, कुछ ना कुछ ऑफर्स आते रहते हैं, मैं आपको उसमें भी एक अच्छा प्रॉफिट दिला सकता हूँ। तो CHR आप बाय कर सकते हैं। तो इसमें क्या है कि एक अच्छा इवेंट आ रहा है इसका जो february महीने के अंदर ये चेन ऑफ एलियंस आने वाली इसकी अपकमिंग RPG गेम है जो मल्टीवर्स रहने वाली है बिल्ट ऑन क्रोमिया। तो जब भी ऐसी कोई बड़ी चीज आती है, बड़ा इवेंट आता है, तो प्राइस डेफिनेटली बहुत ऊपर जाता है, जिसमें करीब 2.4 मिलियन डॉलर का सीड राउंड फिनिश हो चुका है। तो इसका इवेंट अगर february महीने के अंदर तो हमें प्रॉफिट भी अच्छा मिल सकता है। CHR आप बाय कर सकते हैं जो अभी आपको बहुत कम वैल्यू पे मिल जाएगा। नेक्स्ट कॉइन की बात करें तो ब्लूजेल है। ब्लूजेल जिसका BLZ के नाम से कॉइन है, अगेन Wazirx के ऊपर है। तो इसमें पिछले एक दो दिन के अंदर बहुत बड़ा पंप आया। इसी के साथ इसकी कुछ इवेंट्स हैं जो अभी आने बाकी हैं। तो february महीने के अंदर मेननेट की बात करें तो एज क्रैकिंग आने वाला है, हैरिसन नाम से इसका मेननेट आएगा। एक्चुअल में इसका जो हैरिसन मेननेट आएगा इसकी वजह से बहुत बड़ा अगेन एक पंप आ सकता है। तो BLZ ये भी अच्छा कॉइन है, लो वैल्यू वाला कॉइन है, आप बाय कर सकते हैं। तीसरे कॉइन की बात करें तो आपके पास आई होप कि BTTC जरूर होगा। अगर आपके पास एक BTTC था तो अभी 1000 BTTC उसके बदले में मिल चुके होंगे। तो एक्चुअल में आपको शायद याद होगा कि अभी रिडोमिनेशन प्लान हुआ था जिसकी वजह से हमारे B T C, BTT हटा दिए गए थे, बिटटोरेंट हटा दिए गए थे, उसके बदले में एक के बदले के 1000 आपको मिले हैं। अगर नहीं मिले अभी भी तो नीचे कमेंट जरूर करना, उसका सोल्यूशन मैं आपको साथ के साथ बता दूंगा, क्योंकि इसका जितना ज्यादा आपके पास BTTC होगा उतना ही ज्यादा प्रॉफिट आप कमा पाओगे। क्योंकि इसका बड़ा इवेंट जो आ रहा है वो है कि BFTS 2.0 मेननेट लॉन्च होने जा रहा है, जो मोस्ट प्रोबेबली february महीने के अंदर ही होने वाला है, यानी कि 22 तारीख को ये लॉन्च होगा एंड 15 february के बाद इसका एयर ड्रॉप रिवॉर्ड भी कुछ दिए जाएंगे। तो इसकी वजह से आप BTTC को होल्ड करके रखें। कई सारे इवेंट्स आ रहे हैं, इतना ट्रॉन ऊपर नहीं जाएगा जितना आपको BTTC प्रॉफिट दिलाएगा इन दिनों के अंदर। तीसरे कॉइन की बात करें तो ये IOST। कुछ लोग मुझे पूछ रहे थे IOST क्या ये फेल हो चुका है, बहुत लंबे समय से होल्ड किया है, बाय किया है, लेकिन कुछ भी नहीं बन पा रहा। तो IOST अपना रोड मैप लेकर आया है 2022 के। अगर हम फर्स्ट क्वार्टर की बात करें तो यहाँ IOST का कुछ मेननेट के नए फीचर्स आने वाले हैं, जिसमें एक्शन CI इंटीग्रेशन होने जा रहा है, इसी के साथ API एडिशन करने वाले हैं एंड वो अपने कुछ और डैप्स लॉन्च करने जा रहे हैं पब्लिक चेन के ऊपर। IOST new secret weapon launch करने जा रहे हैं जो अगेन स्ट्रेंथन करने वाला है IOST के ग्लोबल आउटरीच को। इसी के साथ IOST के जो इकोसिस्टम है उसको बढ़ाया जाएगा, जो खासकर साउथ एशिया के मार्केट में एक्सपेंड करने जा रहे हैं। कुछ यहाँ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप्स होने जा रही है 3 या फिर उससे भी ज्यादा play to earn gaming and NFT projects के साथ। तो ऐसा नहीं कि अभी जो IOST है फेल हो चुका है, तो IOST स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है, लो वैल्यू कॉइन्स में से अच्छे कॉइन्स में से एक IOST है। तो आपने होल्ड किया है तो होल्ड करके रखें, इसकी अच्छी न्यूज आपको आने वाले दिनों में मिल सकती है।
चौथे कॉइन की बात करें तो ये अपडेट ऑलरेडी मैं आपको दे चुका हूं इथेरियम क्लासिक के बारे में। इथेरियम क्लासिक का पहले जून 13 में इवेंट आया जो कि मॉर्डोर टेस्टनेट के नाम से था, फिर इसके बाद जून 23 को था कोटी टेस्टनेट। अभी february 13 यानी कि कुछ दिनों के अंदर ईटीसी का यानी कि इथेरियम क्लासिक का मेन नेट आने जा रहा है, जो अगेन बहुत बड़ा इवेंट होगा जिससे इथेरियम क्लासिक का प्राइस हमें यहाँ टू एक्स तक भी देखने को मिल सकता है। आई होप कि मार्केट यहाँ पॉजिटिव रहेगी, अगर पॉजिटिव रहेगी तो ऑब्वियसली प्राइस ऊपर जा सकता है, वरना कई सारे इवेंट्स फेल हो जाते हैं सिर्फ डंप की वजह से। आखिरी कॉइन की बात करें तो यहाँ है सैंडबॉक्स। तो सैंडबॉक्स की भी अपडेट दे चुका हूं, लेकिन दोबारा बताना जरूरी है, आपको रिमाइंड करवा दूं तो वेब थ्री बेस्ड लैंड सेल होने जा रहे हैं। 550 प्लस लैंड्स हैं, 8 स्टेट ऑक्शंस हैं, प्रीमियम एनएफटीज की भी सेल होने वाली है। तो ये सारे इवेंट्स 10 फेब को होंगे, यानी कि आज से 3 से 4 दिन के बाद होने जा रहे हैं। तो सैंडबॉक्स अगेन बहुत बड़ा बूम ले सकता है। तो बेस्ट मेटावर्स कॉइन्स आप खुद जानते हैं, सैंडबॉक्स हो गया, गाला हो गया, इंजन हो गया, माना, तो ये मैं आपको ऑलरेडी बताता हूँ। एंड गाला बताया हुआ था, आज अच्छा प्रॉफिट मिला है। बहुत लोग बोल रहे थे कि मैंने कभी बताया नहीं गाला के बारे में, लेकिन आप पिछली वीडियो चेक कर लो या फिर हमारा टेलीग्राम चेक कर लो, कहीं ना कहीं आपको जरूर दिखेगा कि गाला मैंने बहुत बार सजेस्ट किया क्योंकि इसकी वैल्यू बहुत ज्यादा नीचे गई थी एंड बेस्ट प्रोजेक्ट है। तो ये थे हमारे 5 कॉइन्स। बाकी अपडेट्स टेलीग्राम के ऊपर मिलेंगी, वॉफिट ऑफिशियल आप सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं। अगर, अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर देना और हमारे चैनल वॉफिट को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आप तक सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद।